हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। This is the second session of this series जिसमें हम कुछ अच्छे कुछ हटके क्वेश्चंस देख रहे होते हैं जो SSC exams में आ सकते हैं, TCS exam में लिए गए हैं। ठीक है, फर्स्ट सेशन उम्मीद करता हूँ आपने देखा होगा, रिस्पॉन्स वाज क्वाइट गुड। तो इस सेशन में भी हम 10 क्वेश्चन सोल्व करेंगे। आज के सेशन में क्वेश्चंस मुश्किल नहीं होंगे। ठीक है, क्वेश्चंस ऐसे होंगे कि बेसिक अगर आपका स्ट्रॉन्ग है आप कर जाओगे। ठीक है, तो कोशिश करनी है सभी क्वेश्चंस खुद से कर पाने की। ठीक है, जिनका बेसिक स्ट्रॉन्ग होगा वही 10 में से 10 क्वेश्चन कर पाएगा, बाकी लोग नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ओपन माइंड के साथ क्वेश्चन सोल्व करना। ठीक है, जो SSC का लगातार पैटर्न चलता हुआ आ रहा है उससे थोड़ा सा हट के आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो it will be a fun session. Start करते हैं। और चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हो तो rbe channel को सब्सक्राइब करके SSC की सभी इन्फॉर्मेशन आप पा सकते हो। सबसे आसान काम यही है SSC के बारे में जानने के लिए कि rbe channel से जुड़ जाएं। और कंप्लीट मैथ्स की तैयारी के लिए या कंप्लीट जीके की तैयारी के लिए, अपनी कंप्लीट इंग्लिश सेक्शन की तैयारी के लिए rbe application को डाउनलोड करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। और Telegram channel से जुड़ जाएं सारी PDFs previous year की पाने के लिए। तो हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन अलजेब्रा चैप्टर का है। क्वेश्चन को पढ़ें और सोचें आपके दिमाग में क्वेश्चन को पढ़ के सबसे पहली अप्रोच क्या आई। यहाँ पे हमें दे रखा है x alpha के बराबर है और y beta के बराबर है, और ये क्या है, x alpha और y beta solution है इन दोनों इक्वेशंस के। x और y मेरा जीरो के बराबर नहीं है, तो हमें बताना है 1 अपॉन अल्फा और 1 अपॉन बीटा का मान क्या होगा। देखो, अगर x alpha के बराबर है और y beta के बराबर, ये दोनों सॉल्यूशंस हैं इन दोनों इक्वेशन के, मतलब x की जगह अगर मैं अल्फा रख दूं और y की जगह बीटा रख दूं तो ये दोनों की दोनों इक्वेशंस क्या करेंगी, सेटिस्फाई करेंगी। तो यहाँ पे मैंने अल्फा और y की जगह बीटा, ठीक है, x की जगह अल्फा और y की जगह बीटा रख सकता हूँ। मुझे क्या बताना है, 1 upon alpha plus 1 upon beta, और यहाँ पे आप देख रहे हैं 1 upon alpha 1 upon beta 1 upon alpha 1 upon beta. इसे सिंप्लीफाई करने के लिए 1 अपॉन अल्फा को मैं मान लेता हूँ स्मॉल a और 1 अपॉन बीटा को मान लेता हूँ स्मॉल b। Equation क्या बनेगी मेरे पास, ये बनेगी a by 2 minus b, और ये equals to plus 1 equals to 0 है तो 1 उधर चला जाएगा, -1। सेकेंड इक्वेशन बनेगी मेरे पास a plus b by 2 और ये वाली वैल्यू आ जाएगी मेरे पास 8 के बराबर। हमें सोल्व करके सिर्फ ये बताना है कि a plus b का मान क्या है। अब देखो, देखने में तो आपके अलग अलग लॉजिक दिमाग में चले होंगे क्वेश्चन को देखने के बाद, लेकिन है बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, तो घबराना नहीं है। सबसे पहली चीज़ तो क्वेश्चन देख के अपने माइंड को हमेशा खुला रखना है एग्जाम में। अब इसे सोल्व करूंगा तो कैसे सोल्व करूंगा, आप देखो यहाँ पे a by 2 है, यहाँ पे a है, तो इसमें पूरे में 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ऊपर वाली इक्वेशन में से नीचे वाली इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। मेरे पास क्या वैल्यू निकल के आएगी, यहाँ पे आएगा ये a से a cancel हो जाएगा, यहाँ पे माइनस का 2b minus b by 2 minus 5 by 2b आ जाएगा।
और यहाँ पे मेरे पास -2 -8 -10 बनेगा, यहाँ से काटूंगा 2, b का मान आ गया 4। अगर b 4 हो गया, यहाँ पे रखूंगा तो यहाँ पे -4, या यहाँ पे रख दो, यहाँ पे रखना आसान है, 4 भाग 2 2, 8 में से 2 घटाया, a का मान आ जाएगा 6। हमें a plus B ही तो बताना था, ये कितना हो गया 10 हो गया। क्या क्वेश्चन मेरा खत्म हो गया? चलें अगले सवाल पे। ऐसे ही मेरे पास एक और सवाल है अलजेब्रा का, ये वाला TCS का फिक्स्ड पैटर्न है, बहुत बार सवाल आए हैं, कम से कम 100 से ज़्यादा सवाल SSC ने पूछे होंगे बिल्कुल सिमिलर टाइप के। ठीक है, क्वेश्चन देख के आपको हिट भी कर रहा होगा किस तरीके से करना, बस यहाँ पे सिली मिस्टेक होने के चांसेस हैं, तो बिना सिली मिस्टेक के आपको अपना आंसर बताना चार ऑप्शन में क्या होगा। अब मैं सोल्व कराता हूँ एक बार। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे 11x plus 8 का क्यूब, फिर 2 माइनस x का क्यूब, फिर यहाँ पे 2 माइनस 27 2x minus 5 का cube, a cube b cube c cube, कुछ याद आ रहा है? जब इस तरीके से हमारे पास होता है तो हमारे पास जनरली कौन सी आइडेंटिटी लग रही होती है? हम एक आइडेंटिटी पढ़ते हैं, a cube plus b cube plus c cube, ये बराबर होता है 3abc के। कब? या तो मेरा a plus b plus c equals to 0 हो जाए, या फिर मेरा a equals to b equals to c हो जाए। ठीक है, ये वाली कंडीशन तभी ट्रू होती है जब मेरे पास क्या a plus b plus c 0 कब हो सकता है? जब ये सारे के सारे not natural number, a b और c natural number ना हो, क्योंकि नेचुरल नंबर अगर हो गई है तो पॉजिटिव होंगे, तीन पॉजिटिव वैल्यूज का सम 0 तो आएगा नहीं, क्योंकि नेचुरल नंबर में 0 भी इंक्लूडेड नहीं होता, 1 से स्टार्ट होते हैं। ठीक है, तो ये नेचुरल नंबर नहीं होंगे तो डेफिनेटली मैं ये वाली कंडीशन कभी यूज नहीं कर सकता। तो इसके लिए ABC क्या होनी चाहिए? Real number. यहाँ पे ABC का कोई क्राइटेरिया नहीं दे रखा, तो ये वाली कंडीशन मेरी पॉसिबल है। ठीक है, और यहाँ पे ये वाली कंडीशन भी नहीं दे रखी कि ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट के इक्वल है या इस वाले पार्ट के इक्वल, ऐसा कुछ भी नहीं दे रखा, तो ये भी ट्रू हो सकती है। जनरली इस तरह के क्वेश्चंस में हमारी जो कंडीशन SSC पूछता है वो ये वाली कंडीशन पे ही क्वेश्चन बनाता है, तो हमें ये कंडीशन ध्यान रखनी है। एक बार मैं ये सारा का सारा मिटा देता हूं और अब क्वेश्चन को सोल्व करता हूं। ठीक है, ये चीज हमने क्वेश्चन देखते ही समझ आ गई और क्वेश्चन में डायरेक्टली हम अप्रोच ही लगाते हैं क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। आप देखेंगे यहाँ पे अगर मैं इस वाले पार्ट को a मान लूँ तो ये मेरा a cube हो गया, इस वाले पार्ट को मैं b मान लूँ तो ये मेरा b cube हो गया, और इस वाले पार्ट को आप देखेंगे पूरा का पूरा c cube, यहाँ पे -27 है, यहाँ पे मैं प्लस कर देता हूँ, -27 को -3 का होल क्यूब लिख सकता हूँ और यहाँ पे मैं 2x minus 5 का होल क्यूब लिख सकता हूँ। अगर इसे कंपेयर करूंगा, खाली c निकालना होगा मुझे, अगर मैं इसे c cube से कंपेयर करना चाहता हूँ तो ये मेरे पास जो c का मान होगा इस पर्टिकुलर केस में, एक तो मेरा -3 रह जाएगा और अंदर ब्रैकेट में चला जाएगा 2x minus 5। क्या इतना पार्ट क्लियर है? अगर ये पूरा का पूरा c cube है तो c कितना होगा, -3 इंटू में 2x minus 5। तो a b और c यहां से मुझे दिख गए। क्या ये 3abc है? आप मल्टीप्लाई करके देखो, a मेरे पास 11x plus 8 है, b मेरे पास 2 माइनस x है और c मेरे पास ये है। इन तीनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास यही मान निकल के आएगा। यहाँ पे 2 माइनस x है, यहाँ पे x minus 2 है, इससे कंफ्यूज नहीं होना। क्यों नहीं होना इससे कंफ्यूज? क्योंकि हमारे पास जब यहाँ पे मैं सोल्व करूंगा, ये माइनस वाला पार्ट है ना जो यहाँ पे c में था वो इधर चला गया b वाले में मल्टीप्लाई करते हुए, इसलिए x minus 2 आया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, इसे अब सोल्व ही कर लेते हैं। a b और c का मान मिल गया, तो मैं a plus b plus c equals to 0 वाला सबसे पहले लगाता हूँ। A मेरे पास क्या है 11x plus 8, ये मन मन में कैलकुलेशन करनी है। b हमारे पास क्या है 2 माइनस x, और c मेरे पास क्या है -3, और यहाँ पे मेरे पास 2x minus में 5, ये मेरा 0 के बराबर होगा। 11x minus x 10x और माइनस में 6x, ये बचा मेरे पास 4x। 8 और 2 10 और यहाँ पे प्लस का 15 25, जो कि उधर जाके मेरे पास क्या बन जाएगा माइनस का 25। x का मान आ गया मेरे पास -25/4। मुझे रूट में बताना है x square minus 36, तो आपको पता है x में डिनोमिनेटर में 4 है, स्क्वायर करेंगे तो फिर डिनोमिनेटर में 4 आएगा और बाहर निकालूंगा तो फिर भी 4 बाहर आ जाएगा मेरा। तो मेरे जो आंसर्स होंगे उनमें चांसेस है कि ये बाहर क्या आ जाए मेरे पास 4 आ जाए, ठीक है, क्योंकि 25 का स्क्वायर करूंगा जब यहाँ पे तो ये वाली वैल्यू मेरे पास ऊपर ओड बनेगी, और ये 36 इंटू जो भी यहाँ पे डिनोमिनेटर में आएगा मल्टीप्लाई करूंगा इवन ओड प्लस इवन, मेरे पास वैल्यू बनेगी ओड, तो वो 4 को काट नहीं पाएगी, तो 4 तो मेरा डिनोमिनेटर में आएगा ही आएगा। तो ये दोनों ऑप्शन तो मेरे कट गए, ये दोनों आंसर नहीं हो सकते। ऑल्दो मुझे ये करने की जरूरत नहीं थी, बस मैंने एक बता दिया आपको तरीका कि हाँ ये चीज भी देखी जा सकती है एग्जामिनेशन में, ठीक है, क्योंकि इसमें तो दो ऑप्शन बच रहे हैं, तब भी मेरा काम खत्म नहीं हुआ, मुझे सोल्व करना ही पड़ेगा। ठीक, अब मैं आगे सोल्व करता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मेरे पास अंडर रूट में एक्स स्क्वायर है, मतलब -25/4 का स्क्वायर 625/16 होगा। ठीक है, मैंने पूरा कॉमन ले लिया, यहाँ पे माइनस का 36 था तो -36 इंटू में 16 होगा। अब मुझे ये पता है कि यहाँ पे 16 से 4 बाहर आएगा तो 4 रख दिया। क्या मैं यूनिट डिजिट से कर सकता हूँ? या तो मेरा 7 आना है या फिर मेरा 9 आना है। 5 6 6 36 6, 5 में से 6 को घटाऊंगा क्या बचेगा मेरे पास 15 माइनस 6 that is 9। 9 किसके स्क्वायर में आता है, 7 के में आता है या 9 के में आता है, क्योंकि स्क्वायर रूट निकालूंगा तो ये आप कहोगे 7 के में आता है। ठीक है, यहाँ पे था मेरे पास 7 या 9, तो यहाँ पे बचेगा 7। मैंने कहा मान लो ऊपर वाले पार्ट में रूट में जो भी बचेगा यहाँ पे मेरे पास 9 आना है। 9 किसके स्क्वायर में आता है, 7 के में आता है या 9 के में? 9 का स्क्वायर होता है 1, 7 का स्क्वायर होता है 9, तो यहाँ पे आएगा 7/4। तो यहाँ पे भी कैलकुलेशन बचा सकते हैं यूनिट डिजिट देख के, नहीं भी देखते बेसिक से करते तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, धीरे धीरे ये जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे अपने आप ही ये चीजें दिमाग में आने लग जाएंगी। ये प्रैक्टिस से होता है सारा, अभी इतना ज्यादा लोड नहीं लेना इस चीज का। ये क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा। बहुत बार इस तरह का सवाल आया है, कई बार हम ज़्यादा छोटी अप्रोचेस ढूंढने के चक्कर में इस तरह के क्वेश्चन को बहुत कॉम्प्लिकेट बना देते हैं। बिल्कुल बेसिक से करेंगे, जैसा ही जो अप्रोच लगती है और अपना आंसर निकाल लेंगे। सभी लोगों का इसका आंसर सही आना चाहिए। कहता है हमारे पास एक आर्टिकल है जिसका MRP 800 है, इसे हमने 538.56 रुपीज का बेचा।
तीन सक्सेसिव डिस्काउंट देने के बाद पहला सक्सेसिव डिस्काउंट है 10% का, सेकंड है x% का और थर्ड है हमारे पास 12% का। अगर इन तीनों डिस्काउंट की जगह एक मैं सिंगल डिस्काउंट दे दूं 2x% का, तो हमें बताना है कि सेलिंग प्राइस कितना होगा। ठीक है, तो कोई अप्रोक्सीमेशन लगाने की जरूरत नहीं, इस तरह के सवाल को बिल्कुल बेसिक से करना है। मैंने कहा मेरे पास MRP है 800, पहला डिस्काउंट दिया मैंने कितने का, 10% का। 10% का दिया मतलब कितने पे बेचा होगा, 90% पे। 90% का मतलब 9 भाग 10। पहले डिस्काउंट के बाद वैल्यू बनी इतनी। फिर मैंने दूसरा डिस्काउंट दिया x percent का। x percent का डिस्काउंट का देने का मतलब है कि अगर मेरे पास वस्तु पे अंकित मूल्य 100 रुपए का है तो मैं बेचूंगा उसे 100 माइनस एक्स का। ठीक है, फिर मैंने तीसरा डिस्काउंट दिया 12% का, मतलब 88% पे बेचूंगा। 88% क्या होता है, डायरेक्टली आपको पता होना चाहिए 22 भाग 25 होता है, इतनी स्पीड तो होनी चाहिए। ये मेरे पास किसके बराबर आ गया, 538.56 के बराबर आ गया। यहां से x का मान निकलेगा, फिर 2x% की वैल्यू निकाल के हम क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। ऑप्शन की मदद से करना बहुत मुश्किल है डायरेक्टली। ठीक है, अप्रोक्सीमेशन लगाएंगे, ऑप्शन क्लोज दे दिए फंस जाएंगे, इससे बेटर है कि पूरा सोल्व करो। ठीक है, यहाँ पे अब हम कैलकुलेशन को सिंप्लीफाई, जैसे 2 जीरो से तो मैं सीधा सीधा 2 जीरो काट सकता हूँ, बाकी अब सीधा सीधा कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पे मेरे पास एक जीरो वहाँ पे हटेगी, 25 हटेगा। चलो 2 जीरो से 2 जीरो नहीं काटते, सबसे पहले मैं क्या कर लेता हूँ, ये 2 जीरो तो मेरी यहाँ पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएंगी तो ये हट जाएगा। ठीक है, इसके बाद 25 से काटूंगा तो ये 800 की जगह मेरे पास 100 काटा मैंने 4 आएगा। ठीक है, और एक जीरो ये वाली भी उधर ले जाते हैं तो मेरे पास वैल्यू बनेगी 538560, और यहाँ पे मेरे पास है 8 इंटू में 4 इंटू में 9 इंटू में 22 इंटू में 100 माइनस एक्स। अब यहाँ पे x का मान निकालना है तो एक एक करके कैलकुलेशन होगा। किसका टेबल आपके लिए सबसे आसान रहेगा, जैसे 9 का यूज कर लेते हैं पहले, 9 5, फिर यहाँ पे 9 जा 8 जा 4 जा, उसके बाद हम यूज कर लेते हैं 22 से काट दूँ सीधा, 22 2 जा 44 158 7 जा फिर 2 जा, और यहाँ पे 8 और 4, 8 4 जा 32, चलो 8 से काटते हैं। 100 माइनस एक्स is 85, x की वैल्यू आ गई मेरे पास 15। अगर x 15 है तो 2x कितना हो जाएगा मेरे पास 30। 30% का डिस्काउंट दूंगा तो बेचूंगा कितने पे, 70% पे, मतलब 70 से गुना करना पड़ेगा मुझे 8 को, और ये वाली वैल्यू आ जाएगी मेरे पास 560। क्वेश्चन हो गया खत्म। ठीक है, डिस्काउंट परसेंटेज x था हमारा 15, तो 2x का डिस्काउंट दिया 30%, 30% का डिस्काउंट दूंगा तो 70% पे बेचूंगा। 800 का 70% कितना होता है 560। क्वेश्चन खत्म। चलें क्या आगे, तो कैलकुलेशन में थोड़ा टाइम तो लगेगा, 1 से 1.5 मिनट आराम से लगेंगे इस सवाल में, लेकिन डुएबल है। ठीक है, बेसिक अप्रोच से करोगे तो जल्दी आएगा जो मैंने बताया, इसके अलावा कुछ और ज़्यादा सोचोगे तो फंस जाओगे।
अब जैसे ये वाला सवाल है, ये सवाल कोई मुश्किल सवाल नहीं है, बहुत सरल सवाल है, बट इसकी अप्रोच क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। इसमें देखो एक बार पढ़ के कैसे कर रहे हो आप, फंस रहे हो या कर भी पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। सबसे पहली चीज़ तो ये है, कहता है जो लागत मूल्य है, जो कॉस्ट प्राइस है एक टेबल का, वो 750 रुपये ज़्यादा है cost price of a chair, ठीक है। टेबल को हमने बेचा 2250 रुपये में और चेयर को बेचा मैंने 25% के नुकसान पे। अगर हमें 25% का फायदा होता है टोटल ट्रांजैक्शन में, तो हमें बताना है कि कितने परसेंट प्रॉफिट पे मैंने अपनी टेबल को बेचा। अब यहाँ पे टेबल है, चेयर है, ठीक है। इनके कॉस्ट प्राइस में एक रिलेशन दे रखा है कि हमारे पास जो टेबल का कॉस्ट प्राइस है वो 750 रुपये ज़्यादा है चेयर के कॉस्ट प्राइस से। दूसरी चीज, मुझे टेबल का सेलिंग प्राइस दे रखा है, चेयर का भी मुझे बता रखा है कि मैंने कितने प्रतिशत लाभ या हानि पे बेचा, तो ये भी कहीं ना कहीं सेलिंग प्राइस के बारे में कुछ आइडिया मुझे दे रहा है। और टोटल ट्रांजेक्शन पे हमें 25% का प्रॉफिट हो रहा है, इसके बारे में आइडिया दे रखा है। हमें बताना है टेबल पे हमें कितने प्रतिशत का प्रॉफिट हुआ। मैं बिल्कुल बेसिक से करता हूँ। टेबल का जो प्राइस है वो चेयर के प्राइस से कितना है, 750 रुपये ज़्यादा है। देखो यहाँ पे मुझे टेबल का सेलिंग प्राइस की वैल्यू दे रखी है, टोटल ट्रांजेक्शन में कितना प्रॉफिट है, चेयर पे कितने परसेंट का लॉस दे रखा है। कहीं ना कहीं इन सबसे मैं सेलिंग प्राइस को इक्वेट कर सकता हूँ या नहीं कर सकता। टेबल का सेलिंग प्राइस मेरे पास कितना है, 2250 रुपये, ठीक है। उसके बाद चेयर की अगर मैं बात करूं, चेयर को मैंने बेचा है 25% के नुकसान पे, तो चेयर का अगर कॉस्ट प्राइस सी है तो 25% का नुकसान, 25% होता है 1/4, 4 कीमत है तो 1 के नुकसान पे मतलब 3/4 का बेचूंगा। ये मेरा चेयर का सेलिंग प्राइस आ गया। ये किसके बराबर हो गया, टोटल ट्रांजेक्शन में मुझे 25% का फायदा हुआ। टोटल ट्रांजेक्शन क्या होगी मेरी, आप कहेंगे सर कॉस्ट प्राइस मेरे पास चेयर का तो मैंने सी माना है, टेबल का सी प्लस 750 है, तो मेरे पास यहाँ पे टोटल कॉस्ट प्राइस इतना है, 25% का फायदा मतलब एक का फायदा 4 पे, तो मतलब 5/4। क्या मेरे पास पूरी की पूरी एक इक्वेशन बन गई सिंपल सी। यहां से मैं सी की वैल्यू निकाल लूंगा, सी से मुझे क्या मिलेगा, cost price of chair. Cost price of chair मिला तो टेबल का कॉस्ट प्राइस निकल जाएगा। टेबल मैंने बेची इतने की, तो मैं ये परसेंटेज प्रॉफिट बता सकता हूँ, मेरा परसेंटेज प्रॉफिट क्या होगा। हमें बस यही सोचना था कि क्या चीज इक्वेट करनी है जिससे कि मेरा आंसर आ जाए, ठीक है। यही दिमाग लगाना था इसमें, बिल्कुल बेसिक है, मैंने कोई यहाँ पे ट्रिक यूज नहीं करी है, ठीक है। कैलकुलेशन करनी है तो कैसे करेंगे आप इसे सोल्व करने के लिए, आप एक काम कर सकते हैं, ये 5/4 है यहाँ पे, इसे इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं इधर कैलकुलेशन सिंप्लीफाई करने के लिए। तो मेरे पास अगर मैं इसे 5/4 को यहाँ से एलिमिनेट कर दूं तो मेरे पास यहाँ पे बन जाएगा ये 4/5, और आप देखेंगे यहाँ पे 5 से इसे काटूंगा 450 इंटू में 4 1800, और उधर 750 है, ठीक है, तो 1050 बचेगा मेरे पास इधर। उसके बाद यहाँ पे 3/5 सी है और यहाँ पे मेरे पास 2c है, ठीक है। 2c में से 3/5 सी को घटाऊंगा तो 10 -3 7 C by 5, यही आएगा। और यहाँ पे मैंने काटा ये 150, C की वैल्यू हो गई 750। अगर C 750 है, कॉस्ट प्राइस ऑफ टेबल कितना हो जाएगा, 750 प्लस 750 1500। 1500 रुपये कॉस्ट प्राइस था, बेचा कितने का, 2250 रुपये का। कितने का फायदा कमाया, 750 का। 750 कितना है, 1500 का आधा है, मतलब कितना परसेंट प्रॉफिट पे बेचा है, 50% प्रॉफिट पे बेचा है। क्लियर। सो बेसिक पे कमांड अच्छी होनी चाहिए हमारी, बेसिक नहीं आएगा तो एग्जाम में एग्जामिनर किसी भी तरीके से आपको फंसा सकता है। अब जैसे ये वाला सवाल है हमारे पास ज्योमेट्री का, हमें यहाँ पे दो कंसेंट्रिक सर्कल्स दे रखे हैं। मैंने एक सर्कल ये बनाया और एक और कंसेंट्रिक सर्कल बनाया, ये सही नहीं बना, ठीक है, डन। आगे क्वेश्चन में कहता है दोनों सर्कल के जो रेडियस हैं, एक का 29 है और एक का 21 है। तो एक का मैंने 21 बना दिया, 29, और एक का मैंने ऐसे ही रैंडमली 21 रख दिया। आगे कहता है एक कोड AB जो कि लार्जर सर्कल की कोड है और छोटे सर्कल पे टेंजेंट है, वो C point पे टच करती है छोटे सर्कल को, और AD हमारा लार्जर सर्कल का डायमीटर है, तो हमें बताना है लेंथ ऑफ CD क्या होगी। ठीक है, दो सर्कल है कंसेंट्रिक जिनका सेंटर O है, एक पॉइंट मैं मान लेता हूँ बड़े सर्कल पे A है, इसकी एक कोड है जो छोटे सर्कल को C point पे टच कर रही है, तो इसकी अगर मैं कोड बनाऊँ तो ऐसी खिंच जाएगी मेरे पास। ठीक है, और यहाँ पे मेरे पास ये AB code है जो यहाँ पे C पे टच कर रही है। अगर डायमीटर को मैं लंबा खींच देता तो ये मेरा AD हो जाता, और AD हमें का डायमीटर दे रखा है, हमें CD का मान पूछा है, हमसे पूछिए ये वाली लेंथ। अच्छा, कैसे सोल्व करेंगे इस सवाल को? ज्योमेट्री में हमेशा माइंड खुला होना चाहिए। डायमीटर दिया है तो क्यों दिया है, आपको पता है सर्कल में एक प्रॉपर्टी होती है, डायमीटर से जो भी आप एंगल बनाते हैं किसी भी सेमी सर्कल की साइड वो 90 डिग्री का होता है, angle in a semi circle जो ऑफ 90 डिग्री। तो अगर ये डायमीटर दिया है तो मुझे सीधा सा पता है कि अगर मैं इस लाइन को जोड़ दूंगा तो मेरा ये वाला कोण 90 डिग्री का होगा। ये टेंजेंट दे रखी है तो ये भी मेरे पास क्या होगा, 90 डिग्री का होगा। ठीक है, आपको एक प्रॉपर्टी और पता है कि अगर मैं एक सर्कल पे कोड मुझे दे रखी है सेंटर से अगर मैं परपेंडिकुलर डालूं तो वो बाइसेक्ट भी करती है। इसका मतलब जो ये वाली दूरी होगी मेरे पास, ये वाली दूरी भी होगी, ठीक है। मुझे ये वाली दूरी और मुझे ये वाली दूरी अगर मिल गई तो मैं जो मुझसे पूछा गया है डीसी वो मैं निकाल सकता हूँ। तो सोल्व करेंगे, बड़ा सिंपल सा। पहले तो AOC triangle के अंदर राइट एंगल ट्रायंगल है, 29 है, 21 है, किसके साथ ट्रिपलेट बनाएगा, 20 के साथ, तो ये 20 आ गया, ये 20, तो ये वाली दूरी भी मेरे पास कितनी आ गई, 20 आ गई, ठीक। आप देखेंगे यहाँ पे या तो सिमिलैरिटी लगा लो कि ये वाला ट्रायंगल, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर, ये वाली साइड मेरी, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर हो गया, ये वाला एंगल कॉमन हो गया। तो ए ए प्रॉपर्टी से ट्रायंगल AOC और ट्रायंगल ADB, ये वाला ट्रायंगल और ये पूरा बड़ा ट्रायंगल दोनों क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे एंगल एंगल प्रॉपर्टी से। तो साइड का रेशियो क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो ये 20 है, ये पूरी की पूरी साइड क्या होगी, 20 और 20 40, तो 1:2, मतलब जो बड़े वाले ट्रायंगल की साइड है छोटे वाले ट्रायंगल की साइड की डबल है। तो ये मेरे पास 21 है, तो ये वाली साइड कितनी हो जाएगी मेरे पास, 42 हो जाएगी। या तो आप ऐसे कर सकते थे, वरना आप ऐसे भी कर सकते थे, ये 29 है, ये भी 29 होता, 29 29 और 20 20 ट्रिपलेट बना लेते। ये 20 इंटू 2 साइड है, ये 29 इंटू 2 साइड है, तो ये वाली साइड क्या होगी, 21 इंटू 2। तो सिमिलैरिटी नहीं दिखती तो ट्रिपलेट से हो जाता काम, कैसे भी कर लो। अब मेरे पास ये 42 आ गया, ये 20 आ गया, मुझे ये वाली लेंथ निकालनी है, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। जो डीसी की लेंथ होगी वो होगी अंडर रूट में 42 का स्क्वायर प्लस 20 स्क्वायर। चारों ऑप्शन से सोल्व करके आंसर बताना। मुझे ये तो पता है कि मेरा आंसर 42 से बड़ा होगा, लेकिन चारों ही ऑप्शन 42 से बड़े हैं। 42 का स्क्वायर क्या होता है, स्क्वायर वाली ट्रिक में बताया, फटाफट से स्क्वायर करना। 50 से कितना कम है, 8 कम है, 8 का स्क्वायर 64। फिर यहाँ पे 25 में से 8 को घटाऊंगा तो 17। 20 का स्क्वायर आप सभी लोगों को पता है ये 400 होता है। ये वाली वैल्यू मेरे पास 2164 आ गई। अब ये किसके बराबर होगा, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ पे ऑप्शंस की मदद ले सकते हैं, वरना बेसिक से कर सकते हैं, दोनों चीजें आपको पता है। अगर मैं ऑप्शन की मदद लेता हूँ, ठीक है, 2100 से थोड़ा सा ज्यादा है हमारे पास, ठीक है। हमें पता है 2116 ये स्क्वायर होता है मेरे पास 46 का, ठीक है। फिर मेरे पास 2209 ये स्क्वायर होता है 47 का, तो इनके बीच में कहीं पड़ रहा है तो 46 पॉइंट समथिंग कुछ आएगा। ये दो ऑप्शन है। अब इन दोनों के बीचों बीच नहीं पड़ रहा है कहीं ना कहीं, 2209 और 2116 के ये वाली वैल्यू बीचों बीच पड़ रही है, तो 46.2 तो नहीं होगा, 46.5 के चांसेस ज्यादा रहेंगे। ये मेरा इस सवाल का उत्तर है। ये मैंने डायरेक्टली सोच के कर लिया, वरना बेसिक से तो आपको स्क्वायर रूट निकालना आता ही है। अगर मैं एक नेक्स्ट पेज पे कराने की कोशिश करूं, मेरे पास 2164 है, तो 2164 दो दो के पेयर बनाते हैं पहले, फिर मैं 4 से करूंगा, 4 चौक 16 आएगा, यहाँ पे 564 आएगा। 4 को 2 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 8 आएगा। अब यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करूंगी आ जाए, आप कहेंगे सर 6 से करना पड़ेगा, और यहाँ पे 6 6 36, 3 कैरी फॉरवर्ड 5 1, और मेरे पास यहाँ पे वैल्यू आएगी 8, यहाँ पे आएगा मेरे पास 4, फिर दो जीरो लगेंगी, 46 इंटू 2 92, और फिर मैं यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करूँगा यहाँ तक पहुँचने के लिए, बेसिकली 5 से ही करूँगा, 4, ठीक है। तो फिर कुछ वैल्यू आएगी, तो अप्रॉक्सीमेटली 46.5 मेरा कुछ आंसर आ रहा होगा। क्लियर। तो ये बेसिक तरीका होता है। अब मेरे पास जो सवाल है डेटा इंटरप्रिटेशन का है, करो, अच्छा सवाल है ये भी, फटाफट करना है, स्पीड होनी चाहिए, मतलब कराने का क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन कराने का मकसद ही है कि आपकी स्पीड बनी रहे, ठीक है। पहले करके जाओगे इस तरह के सवाल तो एग्जाम में आएगा तो कुछ नया नहीं लगेगा, अदरवाइज क्वेश्चंस बहुत मुश्किल नहीं है। देखो हमारे पास क्या दे रखा है, एक ये लाइन ग्राफ दे रखा है। प्रॉफिट परसेंटेज कहता है कि क्या होता है, revenue minus expenditure divided by expenditure into में 100। जब भी रिवेन्यू एक्सपेंडिचर या इनकम एक्सपेंडिचर, मैं कह रहा हूं रिवेन्यू एक्सपेंडिचर या फिर इनकम एक्सपेंडिचर टाइप का कोई क्वेश्चन बने तो आप रिवेन्यू को क्या मान लेते हैं अपना सेलिंग प्राइस, इनकम को क्या मान लेते हैं अपना सेलिंग प्राइस, एक्सपेंडिचर जो होता है वो आप कॉस्ट प्राइस मान के, एक्सपेंडिचर को कॉस्ट प्राइस मान के क्वेश्चन को सोल्व करें, ठीक है। एक्सपेंडिचर क्या है, जो आपने बिजनेस में पैसा लगाया, रिवेन्यू क्या है जितना आपने कलेक्शन करी, और प्रॉफिट क्या होगा जो आपने रिवेन्यू में से अपना एक्सपेंडिचर घटाया, जितना आपने लगाया बिजनेस में, जितना आपको मिला उससे, जो मिला उससे आपने जितना लगाया था बिजनेस में वो घटा दोगे तो आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। और ऐसे ही प्रॉफिट परसेंटेज आपका हो जाएगा revenue minus expenditure divided by जितना लगाया था, that is expenditure into में 100। यही होता है ना हमारा selling price minus cost price divided by cost price into में 100 प्रॉफिट परसेंटेज। तो ये बिल्कुल वही चीज है। इस तरह के सवाल को हम ये चीज अपने दिमाग में ही बिठा लो। रिवेन्यू का मतलब क्या है, सेलिंग प्राइस, एक्सपेंडिचर का मतलब क्या है आपका कॉस्ट प्राइस। जब इस तरह के क्वेश्चंस हो, ठीक है। जो इनकम सेविंग एक्सपेंडिचर वाले क्वेश्चन करते हैं वो अलग चीज है, ठीक है। इनकम सेविंग जहां आ गया मतलब चीजें अलग चल रही हैं, सेविंग नहीं है, ठीक है। इनकम और एक्सपेंडिचर की बात चल रही है तो उसका मतलब इनकम क्या है, सेलिंग प्राइस है, और ये हमारा क्या है, जो एक्सपेंडिचर है वो बिजनेस में जो लगा है, बिजनेस की तौर पे हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो वो क्या है हमारा कॉस्ट प्राइस है, एक्सपेंडिचर। अब क्वेश्चन में देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, हमें प्रॉफिट परसेंटेज दे रखी है यहाँ पे 2017 से 2021 की एक पर्टिकुलर कंपनी की। यहाँ पे जैसे 2017 में हमें दे रखा है प्रॉफिट परसेंटेज है 40। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपने बिजनेस में 100 रुपए लगाए तो आपको क्या होगा, 40 रुपए का फायदा होगा, और आप कितने रुपए अर्न करोगे, मतलब कितना रिवेन्यू होगा आपका 140। ये क्या हुआ, मेरा प्रॉफिट हुआ, ये मेरा एक्सपेंस हुआ, और ये मेरा क्या हुआ, रिवेन्यू हुआ। क्या ये चीज समझ आ गई? अगर ये ग्राफ समझ आ गया आपको तो क्वेश्चन तो बड़े आसानी से करेंगे। अब हम क्वेश्चन में कहता है of the revenue received by a company in 2017, 2020 and 2021 were 210 crore, 216 crore and 279 crore respectively. Then the expenditure of the company in 2017 is what percentage of the total profit made in 2020 and 2021. ठीक है, कंपनी ने कितना रेवेन्यू रिसीव किया 2017, 2020 और 2021 में वो दे रखा है। ठीक है, हमें बताना है जो कंपनी का खर्चा हुआ 2017 में वो कितना प्रतिशत है जो कंपनी ने टोटल प्रॉफिट अर्न किया 2020 और 2021 के अंदर। अब फटाफट से करेंगे। 2017 की बात करें, 2017 में हमें क्या निकालना है, एक्सपेंडिचर, कंपनी का एक्सपेंडिचर कितना रहा। 2017 में हमारा प्रॉफिट परसेंटेज है 40, तो मैंने कहूंगा अगर 100 रुपये खर्च करें तो रिवेन्यू हुआ होगा 140 का। 140 किसके बराबर है, कंपनी ने 2017 में रिवेन्यू अर्न किया है 210 का। तो आप यहाँ पे इसे काटेंगे, 70 से काट दूंगा 2, 2 रेशियो 3 के बराबर, तो मेरे पास 100 रेशियो किसके बराबर हो जाएगा, इंटू 50 50 करके ये मेरा 150। तो मेरे पास जो वैल्यू निकल के आई 2017 में जो एक्सपेंडिचर है वो है 150 करोड़। क्लियर है ये पॉइंट। उसके बाद ये कितना प्रतिशत है किसका, जो प्रॉफिट कंपनी ने कमाया 2020 और 2021 में। 2020 पे आते हैं, 2020 पे हमारे पास दे रखा है प्रॉफिट जो है वो 60% है। मतलब अगर मेरे पास एक्सपेंस क्या है 60% को अगर आप लिटरल टर्म्स में ले लो, रेशियो में कन्वर्ट करके करना चाहो तो वो भी कर सकते हैं। 60% होता है 3 भाग 5, मतलब अगर मैंने 5 बिजनेस में लगाए तो 3 का प्रॉफिट है। ठीक है, तो टोटल रेवेन्यू कितना हो गया मेरा, 8 हो गया। 8 रेशियो किसे रिप्रेजेंट करेगा, 8 रेशियो आपका रिप्रेजेंट करेगा 216 करोड़ को। और मुझे वैल्यू बतानी है प्रॉफिट की, प्रॉफिट कितना अर्न करा, तो यहाँ पे 3 रेशियो मेरा बराबर हो जाएगा, ये 8 से तो पूरा पूरा कट जाएगा ना, 27 टाइम्स, तो 27 इंटू में 381, तो 2020 का रेवेन्यू आ गया मेरे पास 81 करोड़। और 2021 का अगर मैं प्रॉफिट निकालूंगा, सॉरी प्रॉफिट आया है ये 2021 में हमारे पास प्रॉफिट परसेंटेज है 55%। 55% को अगर मैं फ्रैक्शन में कन्वर्ट करूं तो अगर मैं 100 रुपये बिजनेस में लगा रहा हूं तो बन जाएगा 55 जोड़ के 155, मतलब यहाँ पे 20 रेशियो 31। 31 रेशियो किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, रिवेन्यू कितना हुआ है हमें 279 करोड़ का। हमें वैल्यू प्रॉफिट की बतानी है, प्रॉफिट है 11 रेशियो, इससे काटूंगा 9 टाइम्स जाएगा, इंटू 9 कर दूंगा तो 99 करोड़। 99 प्लस 81 ये हो जाएगा मेरे पास 180, 150 बाय 180, और परसेंटेज में बताना था तो इंटू 100% भी करना पड़ेगा। तो ये तो 5 भाग 6 है, 5 भाग 6 इंटू में 100% कितना होता है? ये होता है 83 1/3%। अगर ये याद नहीं आ रहा तो आप कैसे कर सकते हैं, पूरा कैलकुलेशन कर सकते हैं, वरना 5 भाग 6, ठीक है, 6 में से एक कम जा रहा है, 1 भाग 6 इंटू 100% कितना होता है, 16 2/3% होता है या नहीं होता? तो 5 भाग 6 निकालूंगा तो 100 में से 16 2/3% को घटा दूंगा, तब भी मेरे पास क्या आ जाएगा, 83 1/3%। I hope this is clear. किसी भी तरीके से जा सकते हैं, ये आपको अपने आप ही दिमाग चलने लगेगा जितने ज़्यादा क्वेश्चंस करेंगे। अब मेरे पास यहाँ पे जो सवाल है ये ट्रिग्नोमेट्री का है। अब ये बिल्कुल सिंपल सवाल नहीं है कि क्वेश्चन उठाया वैल्यू पुट करी आंसर आ गया, थोड़ी सी मेहनत है, मतलब वैल्यू पुटिंग से भी करोगे टाइम लगेगा, ठीक है। तो सोचना है आपको क्या कैसे करेंगे इस सवाल को, करो ट्राई, क्या आएगा इसका आंसर। ट्रिग्नोमेट्री के मैंने cgl 2020, 2021 सबके टीयर 2 के क्वेश्चंस अलग से भी करा रखे हैं, वहाँ पे कुछ आइडेंटिटीज भी बताई थी, अगर आपको याद होगी तो आसानी से हो पाएगा। अब देखो मेरे पास इतना बड़ा सा सवाल दे दिया इन्होंने, ठीक है, के का मान मुझे बताना है, एंगल 0 से 90 के बीच में है, तो कोई भी वैल्यू मैं 0 से 90 के बीच में पुट कर सकता हूँ। 0 इंक्लूडेड नहीं है, 90 इंक्लूडेड नहीं है, मतलब 30, 45 या फिर मैं 60 के साथ ही जाऊंगा। सबसे आसान होता है 45 रखना, है ना, लेकिन 45 रख नहीं सकता क्योंकि 45 रखूंगा सेक थीटा कोसेक थीटा बराबर कोस थीटा साइन थीटा बराबर, तो या तो मैं 30 डिग्री के साथ जाऊंगा या 60 डिग्री के साथ, दोनों में से किसी के साथ भी जाओगे आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें दिक्कत क्या है कि कैलकुलेशन मेरी काफी बड़ी भी हो सकती है, ठीक है, 30 या 60 डिग्री से आप चाहें तो हम एक बार ट्राई कर सकते हैं, अदरवाइज मैं बेसिक से करा देता हूँ, वैल्यू पुटिंग से तो आप कर ही लोगे, ठीक है। बेसिक से अगर आपको क्वेश्चन देख के बेसिक की प्रैक्टिस भी आपकी अच्छी है, बेसिक आइडेंटिटीज आपको याद है, तो बेसिक से बहुत सिंपल सा ही सवाल है, इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप देखेंगे यहाँ पे मेरे पास वैल्यू दे रखी है कोस की पावर 6 थीटा प्लस साइन की पावर 6 थीटा। क्या आपको इसकी प्रॉपर्टी पता है? कोस की पावर 6 थीटा प्लस साइन की पावर 6 थीटा होता है 1 माइनस 3। कोस थीटा को मैं c लिख रहा हूं, c square और sine square theta. This is the value of sine की पावर 6 थीटा प्लस कोस की पावर 6 थीटा। ये आइडेंटिटी हमें याद होनी चाहिए, ठीक है। अगर ये आइडेंटिटी याद है तो इसमें -1 करा तो आपको दिख ही रहा है यहाँ पे ये 1 से 1 मेरा कैंसिल आउट हो जाएगा, इतना पार्ट सोल्व हो गया। फिर tan square theta plus cot square theta plus 2, इसे भी हम दो चाहें तो इसे साइन और कोस में कन्वर्ट करके फिर सोल्व कर सकते हैं, वरना इसका भी एक बेटर तरीका है हमारे पास। इसे 2 को मैं 1 और 1 में ब्रेक कर दूं अगर, तो tan square theta plus 1 क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा, और कोट स्क्वायर थीटा प्लस 1 क्या होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा। तो ये सेक स्क्वायर थीटा प्लस मेरे पास कोसेक स्क्वायर थीटा बनेगा। अगर मैं इनका एलसीएम ले लूंगा 1 upon cos square theta plus 1 upon sine square theta बनेगा, है ना, और प्लस 2। पहले न्यूमरेटर वाले पार्ट को ही सोल्व कर लूं। आप देखेंगे यहाँ पे आगे एलसीएम लूंगा, cos square theta sine square theta आएगा जो यहां से कट जाएगा, ठीक है। Cos square theta plus sine square theta क्या होता है, 1 होता है, तो वो 1 बन जाएगा, ये यहां से कट जाएगा, तो मेरे पास यहाँ पे सिर्फ -3 बचेगा और प्लस 2 बचेगा।
<clears throat> न्यूमरेटर को सोल्व करके मेरे पास ये वैल्यू आएगी, ठीक है, करके देख लेना, ये कैलकुलेशन फास्ट होनी चाहिए। अब मेरे पास देखो sec theta plus tan theta sec theta minus tan theta का होल स्क्वायर। अगर मैं sec theta minus tan theta के होल स्क्वायर को दो पार्ट में ब्रेक करूं, sec theta minus tan theta और sec theta minus tan theta। क्यों करा मैंने ऐसा? क्योंकि आपको एक प्रॉपर्टी पता है, sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta क्या होता है, sec square theta minus tan square theta, और वो क्या होता है, वो तो 1 होता है, ठीक। तो मेरे पास यहाँ पे sec theta minus tan theta होगा और यहाँ पे मेरे पास इंटू में बचा cos theta. अगर मैं इसे सिंप्लीफाई करूं, ठीक है, चलो नेक्स्ट पे इस पे करते हैं। Sec theta 1 upon cos theta, ये 1 अपॉन साइन थीटा होगा, sorry sine theta by cos theta होगा। cos theta को कॉमन लूंगा तो मेरे पास यहाँ पे बचेगा cos theta की जगह नीचे लिख दिया मैंने c, यहाँ पे 1 माइनस साइन थीटा और यहाँ पे cos theta मेरा एज it is है ही, ठीक। ये मेरे पास सोल्व हो गया है, यहाँ से कट गया, ये मेरे पास बचा -1 अपॉन में 1 माइनस साइन थीटा। ये किसके बराबर दे रखा है, 1 अपॉन के माइनस 1। अब आप देखो यहाँ पे इसे सोल्व करके आंसर ही बताना, तो खत्म ही हो गया है पूरा का पूरा। ये माइनस के प्लस 1 है और यहाँ पे मेरे पास minus sine theta plus 1 आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करके 1 से 1 एलिमिनेट होगा, माइनस से माइनस साइन थीटा किसके बराबर हो गया, के के। तो ये मेरा इस सवाल का उत्तर है। अब देखो यहाँ पे तो मैंने कर दिया ये बेसिक से, लेकिन एग्जाम टाइम में कई बार हमारा माइंड इतना काम नहीं करता, आइडेंटिटी अगर अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करी, ठीक है, आपको बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें याद नहीं है, बहुत क्वेश्चंस आपने बेसिक से भी नहीं बनाए हैं, तो आपको सीधा जिसमें जाना था 30 डिग्री या 60 डिग्री पे वैल्यू रखते आपको एक ना एक आंसर मिल जाता चारों ऑप्शन में से, ठीक है। चार ऑप्शन का अलग वैल्यू जाती 30 या 60 पे, एक बार की मैं आपको आंसर तक पहुंचना था तो वो तरीका है, ठीक है। अगर बेसिक पे कमांड बहुत अच्छी नहीं है, अगर बेसिक पे कमांड अच्छी है तो ये बेसिक से करना थोड़ा और भी आसानी है। तो ये आपकी प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करता है, वरना वैल्यू पुटिंग मैं हमेशा ही रिकमेंड करता हूँ कि आंसर आपका आ ही जाएगा अगर चार ऑप्शन में डिफरेंट आंसर बन रहे हैं। अब जैसे ये वाला सवाल है टाइम स्पीड डिस्टेंस का, ये मैंने कल वाली क्लास में भी कराया था, याद करो एवरेज स्पीड डेविएशन से कैसे निकालनी है, ठीक है। वो इसी तरह का सवाल है, फटाफट से करेंगे। एक आदमी क्या करता है, 4 घंटे चलता है किसकी स्पीड से, 75 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। फिर वो 6 घंटे चलता है 65.5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और फिर वो चलता है 2 घंटे 54 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। हमें एवरेज स्पीड बतानी है। आप क्या करेंगे, इसमें डेविएशन लगा देंगे, ठीक है। उसके लिए क्या करेंगे, देखो जब भी हमारे पास यहाँ पे टाइम दे रखा हो और यहाँ पे मुझे स्पीड दे रखी हो, ठीक है, और मुझे एवरेज स्पीड निकालनी हो, तो हम क्या करेंगे, टाइम मैटर नहीं करता, टाइम का रेशियो मैटर करता है सबसे पहली चीज़। तो ये अगर मैं 2 से काट दूंगा, 2:3:1 आएगा मेरे पास, ठीक है। इसके बाद अब मुझे एवरेज स्पीड निकालनी है तो डेविएशन देखो, ये 75, ये 65 और ये 54। तो बीच वाली एवरेज स्पीड मैं मान लेता हूँ अपनी एज्यूम्ड एवरेज स्पीड, ये मैं मान लेता हूँ अपना 65, ठीक है। तो मेरा डेविएशन यहाँ पे किसका होगा, प्लस 0.5 का डेविएशन है।
यहाँ पे मेरे पास डेविएशन कितने का है, -11 का है, और यहाँ पे मेरे पास डेविएशन कितने का है, +10 का है। नेट डेविएशन कितने का होगा, 2 पे 10 का तो 20, 3 पे +0.5 का 1.5, और यहाँ पे मेरे पास 1 पे 11 का तो -11। ये डेविएशन मेरा क्या हुआ, टोटल डेविएशन कितने पे है, 2 और 3 और 1 6, 6 पे है। तो ये मेरा डेविएशन निकल के आएगा। एज्यूम्ड एवरेज में अगर मैं डेविएशन को मीन डेविएशन ये मेरा निकल के आएगा, एज्यूम्ड एवरेज में मीन डेविएशन निकालूंगा तो मेरी average speed assume average is 65। This is my answer. Question हो गया खत्म। ठीक है, 20 में से 11 घटाऊंगा 9, 10.5, 10.5 भाग 6 करेंगे तो 21 भाग 12 लिख सकता हूँ, ये 7 भाग 4 आ जाएगा, तो 1 3 भाग 4 मतलब 65 और 1 66, 3 भाग 4। This is my answer. Clear हो गया। बाकी आप ये चीज़ तो समझ ही गए थे। यहाँ पे जैसे ही मैंने 65 प्लस समथिंग लिखा तो मेरे पास जो एवरेज स्पीड होगी वो क्या होगी, 65 से ज़्यादा होगी। 65 से ज़्यादा होगी तो ये ऑप्शन एलिमिनेटेड, ये वाला ऑप्शन एलिमिनेटेड। और यहाँ पे ये वाली वैल्यू भी मुझे दिख रहा है कि जैसे ये 20 और 20 में से 11 घटाया 9, 10.5 आ रहा है, 10.5 भाग 6 मतलब 1 से ज़्यादा, तो मेरा जो आंसर होगा 66 से भी ज़्यादा होगा, तो ये भी कट गया, ऑप्शन नंबर बी is correct. तो ये पूरी कैलकुलेशन नहीं भी करते, ऑप्शन देख लेते तो भी पॉसिबल था, बट स्पीड इसी में बनानी है हमें कि कैलकुलेशन फास्ट हो। कई बार ऑप्शन क्लोज आ गए तो ऑप्शन वाला मेथड कई बार फंस जाता है। एक मिक्सचर एंड एलिगेशन का क्वेश्चन है हमारे पास, कहता है जो रेशियो है अल्कोहल और वाटर का सॉल्यूशन ए और बी के अंदर, उसका रेशियो है 3:5 और यहाँ पे हमारे पास 9:7। ठीक, ए और बी को मैंने मिक्स करा किस रेशियो में, 5:8 में। जो सॉल्यूशन आया उसके 520 ml को मैंने लिया और मुझे बताना उस 520 ml solution में मैं कितना पानी ऐड कर दूं जिससे कि जो अल्कोहल और वाटर का सॉल्यूशन बचे वो मेरे पास 3:4 बचे। कैसे सोल्व करेंगे? सबसे पहला काम तो मुझे जब भी रेशियो दे रखा होता है मैं क्वांटिटी इक्वल करता हूं दोनों की। अल्कोहल रेशियो वाटर ये है 8 रेशियो, ये है मेरे पास 16 रेशियो। तो मैंने पहले क्वांटिटी इक्वल करने के लिए इसमें 2 से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास रेशियो तब मेंटेन हो जाएगा, ये 16 टोटल 16 हो जाएगा मेरा, ये हो जाएगा 6:10। ठीक है, क्या रेशियो मेंटेन हो गया, मतलब यहाँ पे जो मैं अब क्वांटिटी ले रहा हूँ दोनों की वो इक्वल कर दी, लेकिन क्वांटिटी हमें इक्वल नहीं लेनी है। पहले वाले के मुझे 5 रेशियो लेना है, दूसरे वाले का 8 रेशियो लेना है और मिक्स करना है। तो इसमें अब मैं क्या करूंगा, नेक्स्ट स्टेप में इसमें 5 से मल्टीप्लाई करूंगा और इसमें मैं 8 से मल्टीप्लाई करूंगा।
और फिर मुझे जो सॉल्यूशन बनेगा उसका रेशियो देखना है। अगर मैं अल्कोहल देखूं कितना हो जाएगा, 5 और 6 30, 8 और 9 72, 72 और 30 102। डायरेक्टली इतनी कैलकुलेशन स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। 5 और 10 50, 8 और 10 56, 50 प्लस 56 is 106, ठीक है। ये मेरे पास जो नया सॉल्यूशन बना मिक्स करके अल्कोहल और वाटर का रेशियो ये है। अगर आप इसे एलिमिनेट करना चाहें तो मेरे पास ये 51 रेशियो, ये वाली वैल्यू आ जाएगी 53। अब ये जो सॉल्यूशन है इसमें से मुझे कितना निकालना है, 520 ml। तो 520 ml बना लेते हैं पहले। अगर मैं इन दोनों को देखता हूँ, ये मेरे पास ये 104 आ जाएगा, ठीक है। 104 रिप्रेजेंट करेगा 520 को, तो आप देखेंगे इसका पूरा का पूरा 5 गुना जा रहा है, तो इन दोनों में मुझे 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अगर एग्जैक्ट क्वांटिटी पे मुझे खेलना है तो मेरे पास ये 253 5 और ये मेरे पास 265 होगा। ये ml में मेरे पास अल्कोहल और वाटर है जो मेरे पास सॉल्यूशन है, ठीक है। हमें बताना है इसके अंदर कितना मैं मिला दूं पानी जिससे कि जो फाइनल रेशियो है वो 3:4 हो जाए, ठीक है। अब फाइनल 3:4, क्या मैंने पानी मिलाया, अल्कोहल को तो नहीं छेड़ा, तो अल्कोहल तो मेरा 255 ml था, इतना ही रहेगा। तो 3 रेशियो को 255 ml बनाना है। 255 को 3 से अगर मैं डिवाइड कर दूं तो मेरे पास वैल्यू कितनी आएगी, 85। तो मुझे इसमें 85 मल्टीप्लाई करूंगा तो ये 255 बनेगा। सिमिलरली इसमें भी 85 मल्टीप्लाई करूंगा तो ये 340 बनेगा। तो कितना पानी मैंने मिलाया होगा, 35 plus 40 that is 75। This is my answer, ठीक है। तो क्वेश्चन ये मुश्किल नहीं था, स्टेप्स आपको सारे आते थे, लेकिन बड़ा क्वेश्चन बना दिया। एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन मिल जाता है ना तो दिमाग थोड़ा सा एकदम हिलसा जाता है, यार कैसे करेंगे टाइम में, क्योंकि ये गिवन 1 मिनट में करने में थोड़ी मुश्किल होगी अगर आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी नहीं है, ठीक है। इसमें 1.5 मिनट तक ही आपकी जा सकती है, बिगिनर हो तो 2 मिनट भी में भी आप लगा दोगे। चलूँ आगे, आज की सवाल का हमारा, आज की क्लास का हमारा आखिरी सवाल टाइम एंड वर्क चैप्टर से करते हैं सोल्व। आसान है ये, मुश्किल नहीं है, ठीक है। ए क्या करता है, एक काम को 40 दिन में कर सकता है, ये हमें दे रखा है। आगे कहता है बी 66 2/3% लेस एफिशिएंट है किससे, ए से। 66 2/3 मतलब 1/3, सॉरी 2/3। तो अगर मैं बात करता हूं ए और बी की एफिशिएंसी को कंपेयर करता हूं, अगर मेरे पास ए की एफिशिएंसी 3 है तो बी क्या होगा, 2 रेशियो कम एफिशिएंट होगा, मतलब बी की एफिशिएंसी हो जाएगी मेरे पास 1। आगे कहता है C is 400% more efficient than B, तो सी 400%, इसका 1 का 400% 4 आएगा, 400% ज्यादा एफिशिएंट है सी, तो सी की एफिशिएंसी कितनी आ गई, 5 आ गई। ए बी सी की मेरे पास एफिशिएंसी निकल के आ गई। कहते हैं तीनों ने काम साथ स्टार्ट करा, बी और सी काम खत्म होने से 5 दिन पहले और 2 दिन पहले क्रमशः छोड़कर चले गए, तो हमें बताना है कितने दिन में टोटल काम कंप्लीट हुआ। ठीक, अगर मैं इसे सोल्व करता हूं, मुझे देखो ए का टाइम पता है, ए की एफिशिएंसी पता है, तो टोटल वर्क तो मेरा हो जाएगा 40 इंटू में 3।
ये है टोटल वर्क। अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे ए ने मान लो टी टाइम तक काम करा, बी काम खत्म होने से 5 दिन पहले छोड़ के गया तो बी ने t minus 5 days काम करा होगा। सी काम खत्म होने से 2 दिन पहले छोड़ के गया तो सी ने t minus 2 days काम करा होगा। एफिशिएंसी इंटू टाइम कर दूंगा तो वो टोटल वर्क के बराबर हो जाएगा। सोल्व कर लो, 3t, t और 5t कितना हो गया मेरे पास 90, और यहाँ पे मेरे पास माइनस का 5, माइनस का 10, माइनस का 15, तो 420, 120 और 15 135 भाग 9 करूंगा तो टाइम की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी 15। 15 दिन में मेरा पूरा का पूरा काम खत्म हुआ है। Clear? So I hope you love this session. Do mention in the comment section if you find anything unusual, कुछ समझ ना आया हो, कुछ गलती लगी हो, या फिर ये तो बताना ही है आपको 10 में से कितने क्वेश्चंस आप कर पाए खुद से। सो या जिनकी अप्रोच आपको डायरेक्टली हिट करके क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। और if you are finding these sessions beneficial, do mention it in the comment section as well and join the RB channel. कुछ फ्री प्लेलिस्ट अवेलेबल है, वो आप देख सकते हैं। टॉपर्स की स्ट्रेटजी वीडियोज मिल जाएंगी आपको, ठीक है। मैथ्स, कंप्लीट मैथ्स की एक प्लेलिस्ट है जिसमें पूरा मैथ्स तो नहीं है बट काफ़ी सारी चीज़ें करा रखी हैं, वो भी आप रेफरेंस के तौर पर कुछ पर्टिकुलर वीडियो देखना चाहें तो वो ट्राई कर सकते हैं। ऑल्दो मैं रिकमेंड करता हूँ कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो कोर्स में बिल्कुल बेसिक से एक एक चीज़ आपको मिल जाएगी लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से, तो वो बेटर रहेगा। बाकी ये वीडियोज भी आप रेफर कर सकते हैं, कोई पर्टिकुलर टॉपिक देखना है तो you can go for it, right. ऐसे ही इंपॉर्टेंट जॉब डिटेल्स की, जो भी आप सिलेक्शन होने के बाद जॉब पे जाएंगे उसमें कैसे कैसे काम होता है, प्रोसीजर क्या है, वो सारी चीज़ें वहाँ पे मिल जाएंगी। टीयर 3 के लिए, टीयर 4 के लिए कंप्लीट फ्री प्लेलिस्ट अवेलेबल है। एप्लीकेशन पे मैथ्स कोर्स है जो आप किसी भी प्लान को ऑप्ट कर सकते हैं, 3 महीने, 6 महीने, 1 साल वाला। कंटेंट सेम ही रहेगा, ठीक है। उसमें प्रैक्टिस सेशन अगर फ्यूचर में जो क्लासेस ऐड होंगी वो आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे अगर आपके पास वैलिडिटी बची हुई है। अदरवाइज अपने हिसाब से जितने टाइम में आपको लगता है आप मैथ्स कंप्लीट कर सकते हैं वो प्लान ऑप्ट कर सकते हैं, बाद में एक्सटेंड भी कर पाएंगे वैलिडिटी, कोई दिक्कत नहीं है। और ये पीडीएफ जो कोर्स होता है ये फ्री होता है। अभी हमने कुछ पीडीएफ्स भी बनाई है मैथ्स की, जैसे 2018 से लेके 2021 तक cgl के जितने भी पेपर हुए हैं उनकी चैप्टर वाइज पीडीएफ्स, जैसे परसेंटेज के सारे क्वेश्चन एक ही पीडीएफ में और नीचे उसका आंसर की, ठीक है। डिटेल्ड सोल्यूशन नहीं है, वीडियो सोल्यूशन का लिंक कुछ का है जो मैंने यूट्यूब पे करा रखे हैं, वो आप देख पाएंगे। तो ये पीडीएफ्स भी अवेलेबल है कि आप कोर्स के साथ साथ प्रैक्टिस भी कर पाए प्रीवियस के सारे क्वेश्चन। ऐसे cpo का भी हमने करा है, ऐसे ही सेम पीडीएफ एक 2018 से 2020 तक एग्जाम हुआ है cpo का, तो टीयर 1 के सारे के सारे क्वेश्चन cpo के, cgl के टीयर 1 प्लस टीयर 2 के, मैथ्स की पीडीएफ, बाकी इन सभी एग्जाम्स की जीके इंग्लिश रीजनिंग की भी पीडीएफ अवेलेबल है। मैथ की जो लेटेस्ट एग्जाम्स है इनकी तो चैप्टर वाइज पीडीएफ अवेलेबल है ही। और ये जो कोर्स है ये फ्री रहता है मैथ्स कोर्स के साथ। और जनरल साइंस का कंप्लीट कोर्स आप देख सकते हैं, ठीक। और इसमें आपको पॉलिटी भी फ्री मिलेगा जनरल साइंस के कोर्स के साथ। एंड जीके की जो पीडीएफ है, जो पीडीएफ कोर्स में हम प्रोवाइड करते हैं, वो अगर आप खाली जनरल साइंस का लेते हैं तो आपको जीके की पीडीएफ यहाँ पे फ्री मिलती है। इंग्लिश का कोर्स आप देख सकते हैं अपने हिसाब से अगर आपको नीड है, इसमें इंग्लिश की पीडीएफ फ्री रहती है। मैथ्स कोर्स के साथ सारी पीडीएफ आपकी ऑलरेडी फ्री है।
और Telegram channel से नॉर्मल मॉक फॉर्म में पीडीएफ चाहिए आपको, एसएससी फॉर्मेट में पीडीएफ चाहिए, वो मिल जाएंगी। So bye bye everyone, take care. जल्दी मिलते हैं कल एक नई क्लास के साथ, नए 10 क्वेश्चंस के साथ, और साथ ही साथ एक और सीरीज में स्टार्ट करूंगा प्रीवियस ईयर के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की, तो वो भी जल्दी हम यूट्यूब पे ही सॉल्व करेंगे। तो कीप लर्निंग, जय हिंद।